Hello doston, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Class 9 का english, अब वो होगा objective, और चैप्टर का नाम होगा हमारा the snake and the mirror. ठीक है, इसका हम पार्ट 1 लेकर के आए हैं। इसमें हम टॉप 5 सवालों को देखेंगे ताकि आपको कम समय में याद हो जाए। ठीक है, और इसके साथ तुरंत तुरंत आपका जो है ये चैप्टर को भी कंप्लीट कर दिया जाएगा। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना। पहले वीडियो को आप देख लो, पसंद आए तब लाइक करना। चैनल पर यदि पहली बार आए होगे तो सब्सक्राइब कर लेना, घंटी के बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाता रहे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन को एक बार ज़रूर से चेक करना, वहाँ पर आपको WhatsApp group, Telegram group, Instagram group, साथ ही साथ मेरे Second Channel का लिंक भी आपको वहाँ पे उपलब्ध करा दिया जाएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब देखो यहाँ पर हमारा पहला सवाल क्या है। सबसे पहला सवाल है इस चैप्टर का, who has written the story the snake and the mirror. अब आपसे कह रहा है, इस सवाल को ध्यान से सुन लो। इस सवाल में कह रहा है कि ये जो चैप्टर है आपका the snake and the mirror, इसका रिटर्न किसने किया था, यानी इसको लिखा कौन था। ठीक है, लेखक का नाम बताना है। पहला ऑप्शन है आपका विक्रम सेठ, दूसरा है वाइकोम मोहम्मद बशीर, तीसरा है इसाक एसिमोव और चौथा है नॉट. नॉट का मतलब होता है अगर आपका इन चारों में से कोई भी ऑप्शन आपका आंसर नहीं है तो आप ऑप्शन नंबर डी को टिक आउट करोगे। ठीक है, तो यहाँ पर आपको इसका आंसर बताना है। इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही जवाब है, वाइकोम मोहम्मद बशीर। ठीक है, ये इसका सही जवाब हो जाएगा। The snake and the mirror का जो लेखक है वो कौन है, वाइकोम मोहम्मद बशीर। ठीक है भाई, समझ में आ गया। चलो अब इसका यहाँ पर हम आपको ट्रिक बता देते हैं कि यहाँ पे देखो मिरर है। ठीक है, यहाँ पे ध्यान से देखना, यहाँ पे मिरर है। ठीक है ना, तो इस मिरर को जो है आप क्या करना, माँ से मिरर और माँ से मोहम्मद आप याद रखना। ठीक है, नेक्स्ट क्या है हमारा, what kind of women the doctor with to Mary. ठीक है, तो किस तरह का जो औरत थी वो डॉक्टर के साथ थी। ठीक है, मैरी, मैरी जो थी, मैरी एक वोमेन है। ठीक है, और आपको बताना है कि वो किस तरह की औरत थी, thin women, fat women, angry women या फिर टॉल वोमेन। तो वो जो औरत थी वो थी आपका fat women. Option number B इसका सही जवाब हो जाएगा, इसको आप लोग याद कर लेना। ठीक है, अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल हमारा, what made the speaker remember God. ठीक है, तो गॉड को याद करने के लिए क्या बनाया गया था, रिमेंबर। ठीक है, तो fear of death, fear of fire, the fear of drawing. ठीक है, फियर का मतलब होता है डर, फियर का मतलब डर, भय। तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, फियर ऑफ डेथ यानी मृत्यु का भय। जिसके अंदर मृत्यु का भय होगा ना, वही क्या करेगा, गॉड को रिमेंबर करेगा। गॉड को क्या करेगा, रिमेंबर। रिमेंबर मतलब क्या, याद करना। तो गॉड को कौन याद करेगा भाई, जिसके अंदर मौत का डर हो, मृत्यु का भय हो। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा।
अगला सवाल देखो क्या है, अगला सवाल है हमारा where did narrator of the story the snake and the mirror live. अब यहाँ पे देखो लिव का मतलब हो जाता है रहना और नैरेटर का मतलब हो जाता है कथावाचक। नैरेटर का क्या मतलब होता है? कथावाचक, यानी जिसने कहानी को लिखा हो, गढ़ा हो, है ना। तो जिसने कहानी को लिखा था, where did the narrator of the story the snake and the mirror live, तो वो कहाँ रहता था? स्मॉल ओपन हाउस में। तो इसका मतलब हो गया कि जो आपके कहानी का कथावाचक है वो कहाँ रहता था, ठीक है। ये जो कहानी है आपका the story of the the story है ना, the story the snake and the mirror जो है, इस कहानी का जो कथावाचक है वो कहाँ रहता था? तो वो रहता था स्मॉल रेंटेड हाउस में। कहाँ रहता था? स्मॉल रेंटेड हाउस में। अगला सवाल है हमारा what made the noise in the doctor room. Noise का मतलब होता है शोर। नॉइस का मतलब क्या होता है? शोर। और शोर का मतलब हो गया आपका किस किस तरह का शोर उसके वहाँ पे डॉक्टर के रूम में था। द आउल का यानी कि उल्लू का शोर था, स्नेक का शोर था यानी सांप का शोर था, रैट्स का शोर था या फिर पीजन का था, ठीक है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, रैट का यानी चूहों का शोर उनके रूम में था। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये पांच सवाल याद हो गया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे यदि पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब करके घंटी के बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाता रहे। मिलेंगे अगले वीडियो में। Thank you.